इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं, जी हाँ, फ़ोनपे का बिजनेस अकाउंट आप कैसे बना सकते हैं, यूज़ आपको कैसे करना है और कैसे आप स्कैनर मंगवा सकते हो। कई बार क्या होता है ना, आपने कहीं भी जी हाँ ऑनलाइन पेमेंट किया होगा किसी भी शॉप में, तो आपको स्कैनर देखने को मिला होगा। तो ये सारा स्कैनर जो होता है वो फ़ोनपे का बिजनेस अकाउंट के द्वारा ही मिलता है। इसमें आपको जी हाँ कुछ केवाईसी को कंप्लीट करना पड़ता है। केवाईसी में आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। बहुत ही इजी स्टेप में आप सीख लोगे कि आप फ़ोनपे का बिजनेस अकाउंट कैसे बनाएंगे, कैसे आप स्कैनर मंगवाएंगे, लिंक करोगे, सब कुछ जानते हैं। बस आप हमारे साथ बने रहिए और नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। चलिए सबसे पहले इस वीडियो को शुरू करते हैं। और देख सकते हैं मैं अपने मोबाइल फोन पर आ चुका हूँ। आपको ये वाला ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में बड़ी आसानी से आप जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। जैसे आप यहाँ पर से डाउनलोड करोगे Play Store से, तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का आएगा। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे, बेसिक सा कुछ भी नहीं करना होता है। नीचे आपको एक अलाउ का बटन आता है, बेसिक सा यहीं पर आपको अलाउ पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ से अलाउ पर क्लिक करेंगे, आपको अपने एरिया का लोकेशन डालना है और आपको यहाँ पर क्यूआर कोड का देखने को मिल जाएगा, तो आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। यहाँ पर बेसिक से आपके जी हाँ आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर करना पड़ेगा, जो मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक है। तो फटाफट से आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ से कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, OTP आएगा और OTP से डायरेक्ट आपके जी हाँ वेरीफाई हो जाएगा। ये OTP डालने के बाद कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना शॉप को ऐड करना पड़ेगा, जो कि आप देख सकते हैं शॉप सर्विसेज है और नीचे आपको online business है। तो आपके पास अगर कोई दुकान है तो आप ऊपर वाले पर सेलेक्ट कर लेना, कंटिन्यू पर आपको एक बार क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, अब आपके सामने कुछ इस तरीके से ऑप्शंस आ जाएगा। अगर आपका यहाँ पर से जी हाँ देख सकते हैं, यहाँ पर से नॉर्मल कोई दुकान है, कोई शॉप है, तो आप यहाँ पर से ऊपर वाला ऑप्शन पर क्लिक करो। या अगर आपके पास कोई प्रीमियम रिटेलर है, शोरूम है, तो आप नीचे वाले पर यहाँ पर से टिक कर सकते हो। मेरे पास एक यहाँ पर से शॉप है तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पर नीचे कंटिन्यू का बटन है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सारा सुविधा देखने को मिल जाएगा, आपका दुकान किस टाइप्स का है, रिटेलर का शॉपिंग का है या ग्रोसरी का है, जो भी है। तो मेरा रिटेल का है, यहाँ पर से डालना है, जो भी हो आपको क्लिक करके प्रोसीड्स पर आपको क्लिक करना है। तो ये चीज़ें जैसे आप करोगे, अब आपको यहाँ पर से कुछ डिटेल्स को फिलअप करना पड़ेगा केवाईसी के लिए। जैसे कि आपको अपना दुकान का नेम, जो भी आपका दुकान का नेम है वो डाल देना है और दो फोटो आपको अपने दुकान का ले लेना है। यहाँ पर से आपके सामने आ जाएगा दो ऑप्शन, एक तो आप यहाँ पर से बाहर का जो दुकान का है वो फोटो आपको ऐड करना है और दूसरा आपको जो दुकान के अंदर का फोटो है वो आपको ले लेना है और सिंपली आपको क्लिक करके अपनी जो गैलरी है उसी से आपको दोनों फोटो को अपलोड कर देना है, एक बाहर वाला और एक जो अंदर का फोटो है वो आपको सिंपली डाल देना है। तो फोटो डालने के बाद अब आपको यहाँ पर नीचे आ जाएगा, तो यहाँ पर आप यस या नो दोनों कर सकते हो। अगर आपको क्यूआर कोड पहले से यूज़ कर रहे हो, तो मैं पहले से कोई क्यूआर कोड यूज़ नहीं कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर से नो पर क्लिक करूँगा, कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ से कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, आपका जी हाँ केवाईसी का एक स्टेप हो चुका है। अब आपको यहाँ पर अपना एड्रेस डालना पड़ेगा।
जैसे आप यहाँ से क्लिक करेंगे तो जहाँ भी आपका दुकान है वही आपको लोकेशन डालना है। आप चाहे तो ऊपर में अपने एरिया को सर्च कर सकते हो कि कहाँ पर आपका एरिया है, कहाँ पर दुकान है। तो यहाँ पर से राजोपट्टी सीतामढ़ी में है, मैंने क्लिक कर लिया, ये ऑटोमेटिक मेरा यहाँ पर से मैप ओपन हो गया। कंफर्म बिजनेस अकाउंट लोकेशन पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर से आपको अपने एड्रेस को मैनुअली यहाँ पर से टाइप करके भी डाल सकते हैं ताकि यहाँ पर से आपका कल होकर कोई प्रॉब्लम ना हो। और लैंडमार्क ऑप्शनल है, आप डाल सकते हो। सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, प्रोसीड होगा और ग्रेट जॉब। जी हाँ, यहाँ पर से आपका बिजनेस अकाउंट यहाँ पर से लोकेशन जो है वो सक्सेसफुली यहाँ पर से सेव हो चुका है। प्रोसीड टू कंटिन्यू, यहाँ पर डिटेल्स पर क्लिक करके अपना बैंक अकाउंट्स आपको ऐड करना पड़ेगा। अब बैंक अकाउंट ऐड करने के लिए थोड़ा सा आपको पेज लोडिंग होगा। जो भी आपके पास बैंक अकाउंट है वो बैंक अकाउंट सिंपली यहाँ पर से आपको सर्च कर लेना है। यहाँ पर से सभी बैंक अकाउंट आपको देखने को मिल जाएंगे। मेरे पास बैंक ऑफ बड़ौदा है तो मैं यहाँ पर से बैंक ऑफ बड़ौदा पर क्लिक करेंगे, या आप चाहे तो सिंपली सर्च करके भी आप अपना बैंक यहाँ से ला सकते हैं। उसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ से कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, अब जो भी आपका मोबाइल नंबर से आपने रजिस्ट्रेशन किया, अलाउ पर क्लिक करेंगे, ये ऑटोमेटिक आपका बैंक अकाउंट ले लेगा। आपका बैंक अकाउंट का नाम, आईएफएससी कोड सारा कुछ ले लेगा। अगर आप चाहते हो ऊपर से कोई ऐड करें तो आप ऐड कर सकते हो, या उसी पर क्लिक करके कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर से सारा कुछ होने के बाद आपका देखिए नाम, आईएफएससी कोड सब कुछ आपको देखने को मिल जाए। आपका जो अकाउंट है वो सेविंग अकाउंट है या करेंट अकाउंट है, तो नीचे आप इस पर क्लिक करेंगे। जिस टाइप्स का भी आपका अकाउंट है, सेविंग है, करेंट है, तो आप उस पर क्लिक कर दो। मेरे पास करेंट अकाउंट है तो बेसिक से मैं प्रोसीड पर क्लिक कर दूंगा। वेरीफाई बैंक डिटेल्स, ये वेरीफाई करेगा कि इस नंबर से ये अकाउंट लिंक है कि नहीं। यहाँ पर देखिए अकाउंट यहाँ पर से सक्सेसफुली हो चुका है। अब यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा सारा नाम वगैरह। अब आपको जीएसटी है तो आप ऐड करो, बाय the way आप स्किप करके यहाँ से इसको आप हटा सकते हो। तो ये इतना काम करने के बाद अब आपको यहाँ पर से वेरीफाई करने के लिए, केवाईसी करने के लिए आपको अपने पैन कार्ड का नंबर डालना पड़ेगा, डिटेल्स डालना पड़ेगा। आपके पास और भी ऑप्शंस हैं, लेकिन पैन कार्ड बेस्ड है, यहाँ पर से ड्राइविंग लाइसेंस से आप कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर से पैन कार्ड है तो आप पैन कार्ड का नाम डालो और यहाँ पर से जो भी पैन कार्ड का नंबर है वो सारा कुछ आपको इंटर कर देना है। जैसे आप सारा कुछ इंटर करेंगे देन आपको प्रोसीड पर एक बार नीचे पर क्लिक करना है। फिर से ये वेरीफाई होगा और वेरीफाई होने के बाद कॉन्ग्रेचुलेसन, आपका पैन डिटेल्स सक्सेसफुली हो चुका है। अब आपको यहाँ पर से जी हाँ और भी एक और ऑप्शन आता है जिससे आपको केवाईसी कंप्लीट करना है, जिसमें voter ID, driving licence, Aadhaar card यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो मैं आधार कार्ड पर सिंपली क्लिक कर लेता हूँ क्योंकि आधार कार्ड मेरे लिए सिंपल है। सिंपली आपको क्या करना है, आधार कार्ड का यहाँ पर से नंबर जो है वो यहाँ पर से ऐड करना है। तो फटाफट से आपको क्या करना है, अपना जो भी आधार कार्ड का नंबर है वो यहाँ पर से आपको ऐड करके नीचे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने आ जाता है, नीचे देखिए यहाँ पर आ जाएगा प्रोसीड का। तो बेसिक से आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। अब आपका आधार कार्ड भी यहाँ पर से वेरीफाई होगा। जो भी आपके आधार कार्ड पर मोबाइल नंबर है उस पर OTP आएगा, वो OTP basic सा यहाँ पर से आपको डालना पड़ेगा। और जैसे आप यहाँ से OTP को यहाँ पर से सबमिट करेंगे, then यहाँ पर से आ जाएगा देखिए नीचे सबमिट का ऑप्शन। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे थोड़ा सा पेज लोडिंग होगा, KYC successfully यहाँ पर से कंप्लीट हो चुका है। तो ये बेस्ट है आपका, यहाँ पर से बन के आ जाएगा। अब यहाँ पर से आपको जो भी ये जो बॉक्स वाला आपने देखा होगा स्कैनर, ये मंगवाना चाहते हो तो रिक्वेस्ट नाउ पर क्लिक करेंगे, नीचे आपके सामने आ जाएगा प्राइस कि क्या प्राइस इसका लगता है, सारा कुछ आप देख लेना। उसके बाद यहाँ पर से आपके सामने आ जाएगा, आप यहाँ से कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से जी हाँ, आप बड़ी आसानी से अपना फ़ोन पे का बिजनेस अकाउंट बना सकते हो और आप अपने लिए स्कैनर वगैरह वो मंगवा सकते हो। देखो अगर आपके पास दुकान है तो ज़रूर से ट्राई करना, और वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन बताना। थोड़ा सा टफ था लेकिन हाँ इजी वे में है, अगर आप वीडियो को पॉज कर करके देखोगे तो आप इजी वे में कंप्लीट कर लोगे और आप मंगवा लोगे। चलिए इस वीडियो में इतना ही, तब तक ले take care and bye bye.